हेलो स्टूडेंट, मैं सालू आप सबका स्वागत करती हूँ BHU वाले The Historika पे। जैसा कि आप लोगों को पता है BHU का जो रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वो ओपन हो गया और आप लोग रजिस्ट्रेशन करना शुरू कर दें, लेकिन आप लोगों को एक दिक्कत आ रही है, वो है प्रेफरेंस एंट्री की। और लगातार आप लोगों का मैसेज और जो वीडियो के माध्यम से कमेंट आ रहा है कि आप प्रेफरेंस एंट्री में जो सबसे पहला कॉलेज है वो कौन सा सेलेक्ट है, तो आज इस वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ। तो आप शुरू से अंत तक बने रहे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं जो आपका रजिस्ट्रेशन के लिए का जो नोटिफिकेशन आया है उस पर फ़ी का क्या डिटेल दिया हुआ है। तो इसमें है जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, अगर कोई इस, ये सारे आप कैंडिडेट हैं तो आपको तीन सौ रुपये जो है वो पर प्रोग्राम देना पड़ेगा। पर प्रोग्राम अगर आप हिस्ट्री में कर रहे हैं तो हिस्ट्री हिंदी कर रहे हैं या इंग्लिश कर रहे हैं तो पर प्रोग्राम आपको देना। वहीं आप दूसरा प्रोग्राम चुनते हैं जैसे एलएलबी हो गया, बीएड हो गया, तो उसके लिए आपको तीन सौ जो है वो फिर से देना पड़ेगा, तीन सौ फी जो है वो और फिर से भरना पड़ेगा। यही सेम कंडीशन लागू होता है एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी वालों के लिए भी, लेकिन ये है कि उनका जो फ़ी है वो डेढ़ सौ रुपये है। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपका जो फर्स्ट प्रेफरेंस है वो क्या होना चाहिए। अगर आप यहाँ थोड़ा सा भी गलती करते हैं तो आपका जो दो साल है वो थोड़ा, आपकी थोड़ी सी चूक जो है वो आपके दो साल जो है वो ख़राब कर सकती है। तो हम लोग बात करेंगे, किसी और का भरा हुआ है तो हम लोग बात करेंगे कि कौन सा प्रेफरेंस जो है वो पहले पहले डाला जाए। तो यहाँ लड़का और लड़कियों, मतलब लड़के और लड़कियों के लिए जो है अलग-अलग कंडीशन है, क्योंकि ये जो सारा प्रेफरेंस है ये लड़कियाँ भर सकती है, लेकिन ये सारा प्रेफरेंस जो है वो लड़के नहीं भर सकते हैं, क्योंकि लड़कों का जो एडमिशन है वो सिर्फ डिपार्टमेंट में होता है और डीएवी PG कॉलेज जो है वह दो है, और यहाँ पे जो है इसमें चार ऑप्शन भर मिलता है आप लोगों को भरने के लिए, और लड़कियाँ सारा भर सकती है। तो हम लोग सबसे पहले बात करते हैं लड़कों का ही। तो लड़के जो है फर्स्ट प्रेफरेंस में क्या डाले, तो वो डाले डीएमसी। डीएमसी जो है मेन कैंपस का कोई भी डिपार्टमेंट है, अगर आपका हिंदी है तो हिंदी या इंग्लिश है या एंशिएंट हिस्ट्री है या हिस्ट्री है, जो भी है, तो आप पहला प्रेफरेंस ये डाल सकते हैं। वहीं आपको दूसरा प्रेफरेंस में क्या डालना होगा, डीएमसी पेड कोर्स। तब पेड कोर्स क्या हो जाता है कि आपका जो नॉर्मल फ़ी है, जो भी BHU का दो हज़ार तीन हज़ार नॉर्मल फ़ी है, तो उससे आप में उसमें आपका जो है अलग-अलग डिपार्टमेंट का अलग-अलग होता है, जैसे दस हज़ार या बीस हज़ार एक्स्ट्रा आपको पेड करना पड़ेगा आपको डिपार्टमेंट में पढ़ने के लिए।
तो ये हो जाता है पेड कोर्स का। वही थर्ड ऑप्शन है आपका डीएवी पीजी कॉलेज। तो आप इसे दूसरे नंबर पे भी रख सकते हैं अगर आपको पेड कोर्स के साथ एडमिशन नहीं लेना है तो। अगर पेड कोर्स के साथ भी आप डिपार्टमेंट में पढ़ना चाहते हैं तो आप यहाँ डीएवी को तीसरे नंबर पे रखिएगा, डीएवी पीजी कॉलेज। वहीं फोर्थ प्रेफरेंस में आप डीएवी पीजी पेड कोर्स रख सकते हैं। ये लड़कों के लिए था। तो अब लड़कियों की बात कर लेते हैं। तो लड़कियां जो है ये सारा प्रेफरेंस भर सकती है। तो सबका जो ख्वाहिश है वो डिपार्टमेंट ही है, तो सबसे पहले आप डिपार्टमेंट को पहले नंबर पे रखिएगा। वहीं दूसरे नंबर पे डिपार्टमेंट का पेड कोर्स को आप रख सकते हैं। दोनों, दोनों से आपका जो एडमिशन है होगा वो डिपार्टमेंट में ही होगा, बस ये है कि फ़ी इसमें आपको ज़्यादा देना होगा, चाहे लड़के हो या लड़कियां हो। वहीं तीसरे नंबर पे आप बसंता कॉलेज फॉर वुमेन्स रख सकते हैं। अगर आप बसंता कॉलेज फॉर वुमेन्स से ही पढ़ना चाहते हैं, आप आर्य महिला, डीएवी, पीजी ये सबसे नहीं पढ़ना चाहते, तो आप चौथे नंबर पे इसके पेड कोर्स को रख सकते हैं। मगर मैं बोलना चाहूँगी अगर आप एफिलिएटेड में ही पढ़ना चाहते हैं तो आप पेड कोर्स, हाँ, पेड कोर्स पे क्यों ही एडमिशन लीजिएगा। तो अब देखिए जैसे कि थर्ड नंबर पे ये हो गया, फोर्थ नंबर पे आर्य महिला पीजी कॉलेज हो गया, फाइव नंबर पे आप हो गया डीएवी पीजी कॉलेज। ये कोएड है, यहाँ लड़के लड़कियाँ दोनों पढ़ेंगे। आप इसको लड़के लड़कों के साथ पढ़ना चाहते हैं तो आप इसको दूसरे नंबर पे भी रख सकते हैं। फिर बसंत कन्या महिला महाविद्या बसंत कन्या महाविद्यालय हो गया, वो पांचवा नंबर पे। इसी तरह से इसका जो पेड कोर्स है आप नीचे में इसको छः नंबर पे रख सकते हैं, इसको सात नंबर पे, इसको आठ, इसको। तो ये पेड कोर्स का अलग है और जो बिना पेड कोर्स का ये अलग है। तो अगर, अगर आप पेड कोर्स के साथ सच में एडमिशन लेना ही चाहते हैं, एक बार अच्छे से मतलब ध्यान से याद कीजिए, क्योंकि आपका जो ये प्रेफरेंस एंट्री है वो बाद में आप कितना भी कुछ भी कर ले आपका नहीं बदलने वाला है। आप किसी भी प्रोफेसर से बात कर ले या कुछ भी कर ले, ये प्रेफरेंस एंट्री जो है वो नहीं बदल सकता है। तो इसलिए प्रेफरेंस एंट्री पूरा ध्यान से भरे, सबसे पहले डिपार्टमेंट में डालें। और कुछ कुछ बच्चों का ये, ये आ जाता है ना कि, कि मेरा कम नंबर है तो मैं क्या डीएवी पहले डाल दूं या कोई भी एफिलिएटेड कॉलेज पहले डाल दूं। नहीं, अगर आपका एडमिशन जो है वो बसंत कन्या या डीएवी में ही होना रहेगा तो आप प्रेफरेंस में अगर डीएमसी पहले भी रखते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। ये।
सबसे जैसे कि डीएमसी पहले पे रखे, रख डीएमसी हो गया, डीएवी हो गया, बसंत कहना कन्या हो गया। अगर आप सोच रहे हैं कि हम डीएवी को पहले रख दें तो यहाँ पे आपको एक नुकसान हो सकता है। अगर कोई बच्चा, जो बहुत सारे बच्चे हैं वो जो है अपना एडमिशन कोर्स जो है वो कैंसिल कर देते हैं, तो आपको यहाँ अपग्रेड होने का चांस मिल सकता है। यहीं अगर आपका डीएवी ही पहले रहेगा और डीएमसी आपका नीचे रहेगा तो ये आपका अपग्रेड नहीं हो सकता, ये अपग्रेड होकर अब कहीं नहीं जाने वाला है। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रीफर कीजिए कि आपका जो पहला नंबर है वो डीएमसी ही होना चाहिए, ना कि कोई एफिलिएटेड कॉलेज, क्योंकि अपग्रेड होने का चांस है। इसलिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को लाइक कर दीजिएगा और इन्फॉर्मेटिव लगी तो चैनल को शेयर करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।